गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। तो चलिए शुरुआत करते हैं पिछले कल की the Hindu editorial vocabulary के रिवीजन की। पहला हमारा वर्ड था ऑनरस। ऑनरस का मतलब होता है ऐसा कोई काम जो कि बहुत ज़्यादा दुष्कर हो, जिसमें बहुत ज़्यादा कठिन परिश्रम लगे, कठिन कार्य, बहुत ज़्यादा कोशिशें करनी पड़े जिसके लिए, उसे बोला जाता है ऑनरस। अगला हमारा शब्द है स्टर्न। स्टर्न का मतलब होता है सख्ती के साथ, कठोरता के साथ पेश आना, निर्दयता के साथ पेश आना, दैट इज कॉल्ड स्टर्न। अगला शब्द है बार्ब्ड। बार्ब्ड का मतलब होता है ये कंटीली तार जिसको बाड़ लगाने के लिए, फेंस लगाने के लिए यूज किया जाएगा, उसे बोला जाएगा बार्ब्ड। अगला शब्द है प्रोक्लिविटी। प्रोक्लिविटी का मतलब होता है किसी विशेष चीज़ की तरफ हमारा कोई खास रुझान होना, विशेष रुचि होना, विशेष प्रवृत्ति, विशेष झुकाव होना किसी चीज़ की तरफ, उसे बोला गया प्रोक्लिविटी। अगला शब्द है इम्पिंज। इम्पिंज का मतलब होता है किसी एक काम का या किसी एक प्रक्रिया का किसी दूसरी बात या प्रक्रिया पर या काम पर पड़ने वाला असर, और वो खासकर विपरीत असर हो, नेगेटिव इम्पैक्ट हो, उसे बोला गया है इम्पिंज। अगला शब्द है ट्रीटिस। ट्रीटिस का मतलब होता है आ, कोई किस किसी तरह का कोई लेख, किसी एक सब्जेक्ट पर, किसी एक विषय पर किसी तरह का कोई एक लेख, एडिटोरियल बोल सकते हैं, या फिर उपन्यास, या फिर कोई किताब लिखना किसी एक स्पेसिफिक विषय पे, उसे बोला गया है ट्रीटिस। अगला हमारा शब्द है मोलेस्टिंग। मोलेस्टिंग का मतलब होता है महिलाओं के साथ गलत व्यवहार करना, छेड़छाड़ करना, उसे बोला गया है मोलेस्टिंग। अगला शब्द है अपॉल्ड। अपॉल्ड का मतलब होता है किसी बात को लेकर हमें बहुत सदमा लगना, एकदम से शौक लगना, आश्चर्यचकित रह जाना, उसे बोला गया है अपॉल्ड। अगला शब्द है डिनाउंस्ड। डिनाउंस्ड का मतलब होता है किसी व्यक्ति पर किसी तरह के कोई आरोप लगाना, उसकी निंदा करना, क्रिटिसिज्म करना, उसे बोला गया है डिनाउंस्ड। अगला शब्द है ट्रेंचेंट। ट्रेंचेंट का मतलब होता है कोई बात कितनी इफेक्टिव है, कितनी प्रभावशाली है, कोई चीज़ कितनी इन्फ्लुएंस रखती है, कितनी इफेक्ट प्रभाव है उसका, तो उसे बोला जाता है ट्रेंचेंट। अगला शब्द है अकलेट। अकलेट का मतलब होता है किसी व्यक्ति के काम के लिए उसको दिए जाने वाला कोई पुरस्कार, उत्कृष्ट उसने कार्य किया है, कोई बहुत अच्छा काम किया है, तो उसके बदले उसे कोई इनाम दिया जाना, प्रशंसा करना, उसकी पुरस्कार दिया जाना, उसे बोला गया है अकलेट। अगला शब्द है सेटायर। सेटायर का मतलब होता है ऐसा कोई चीज़ जो कि बिल्कुल मॉकरी हो, मतलब व्यंग्यात्मक हो, हास्यपद हो, व्यंग्यपूर्ण, उसे बोला गया है सेटायर। अगला हमारा शब्द है ट्यूमल्टुअस। ट्यूमल्टुअस का मतलब होता है जहाँ पर पूरी तरह से गड़बड़ी हो, अव्यवस्था की स्थिति हो, डिसऑर्डर हो, हलचल की स्थिति, उथल पुथल की स्थिति, उसे बोला गया है ट्यूमल्टुअस। अगला शब्द है इम्पेटस। इम्पेटस का मतलब होता है किसी काम को बढ़ावा देना, प्रोत्साहन देना, सपोर्ट करना किसी चीज़ को, उसे बोला गया है इम्पेटस। अगला शब्द है एडवेंट। एडवेंट का मतलब होता है किसी भी चीज़ का प्रकाश में आना, एग्जिस्टेंस में आना।
किसी चीज़ का प्रकट होना, उत्पन्न होना, उसे बोला गया है एडवेंट। और हमारा लास्ट वर्ड था स्ट्राइव। स्ट्राइव का मतलब होता है किसी भी काम को करने के लिए जी तोड़ मेहनत करना, भरपूर कोशिश करना, जी जान लगा देना, उसे बोला गया है स्ट्राइव। तो ये लास्ट स्लाइड थी पिछले कल के the Hindu editorial vocabulary के रिवीजन की। आई होप आपको ये जो नई सीरीज़ है ये हेल्पफुल लग रही होगी, इन्फॉर्मेटिव लगी होगी। थोड़ा सा रिवाइज आप करते होंगे चीज़ों को, काफ़ी हेल्प मिलती होगी आपको इस वीडियो से। इस वीडियो में इतना ही। इस तरह के इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ के लिए बन रही है चैनल पर। Thank you, thanks for watching.